हलो फ्रेंड्स नमस्कार और स्वाक्त है आपका आपके फेवरिट यूट्यूब चैनल एक्जैम क्रेकर में आज की वीडियो में हम डिसकस करेंगे स्क्वेर रूट एंड क्यूब रूट के कुछ क्वेस्चन जो एक्जैम में आते रहते हैं तो आएए सुरू करते हैं इस क्वेस्चन के साथ हमारा ये क्वेस्चन है यहाँ पर लिखा है माइनस एकसो आठ का घन मूल गुणा छेसो चैसी का घन मूल बराबर होगा किसके माइनस 42, 42, माइनस 63 या 84 क्या लिखा है देखिए यहाँ पर माइनस 108 क्यूब रूट यहाँ पर जो 3 लिखा है वो एक्चुल में माइनस 108 की पावर एक वटे 3 है और यहाँ पर 686 की पावर एक वटे 3 है इसका मतलब है यह घन मूल या क्यूब रूट है तो ये कैसे निकालते हैं, सबसे पहले हम 108 के factor निकालेंगे और फिर 686 के factor निकालेंगे और उस मेंसे जो triplet या तिकडियां हैं वो बहर निकालेंगे, फिर simplify करेंगे 108 के factor सबसे पहले 2 से भाग चौब बनाएगा फिर 2 से भाग 27 आएगा 3 से भाग फिर 9 आएगा 3 से भाग 3 होगा इसी तरह से यहाँ पर अब 686 के तो 686 के लिए मैं क्या करूँगा सबसे पहले 2 से भाग तो यह होगा 3, 4, 3 फिर 7 के साथ भाग जाएगा ये तो ये आएगा 49 और फिर 7 के साथ भाग जाएगा तो 7 रहेगा अब देखिए ये जो लिखा है इसको मैं लिख देता हूँ तो इसका मतलब क्या है माइनस 108 गुणा 686 और इस सारे की पावर एक वटे 3 क्यों क्योंकि बीच में मल्टिप्लिकेशन है और मल्टिप्लिकेशन में हम पावर्स को इकठा कर सकते हैं यहां पर भी एक वट तीन पावर है यहां पर भी एक वट तीन पावर है तो इसको हमने इकठा कर लिया एक ही जगा लेके तो देखे एक सो आठ के जो फेक्टर है वो लिखेंगे हम माइनस अपनी जगा पर रहेगा तो यह आएंगे दो गुणा तीन गुणा तीन गुणा त अब one by three है इसका मतलब हम इसको खत्म करने के लिए यहां पर triplet या तिकडियां यूज करेंगे तो यहां पर यह तीन है इनको इकठा कर दिया है यह साथ यहां ही कठा कर दिया तो यहां से हमें क्या मिलेगा इस तीन के बदले तीन बाहर निकल जाएगा और इससे बाहर हो जाएगा यहां पर भी साथ तो हम लिखेंगे तीन गुणा साथ और फिर फिर यह जो है माइनस two into two तो माइनस बैसे ही रखेंगे हम माइनस दो की पावर दो लिख देंगे गुणा यहां पर दो की पावर एक और है तो यह एक दो एक दो और तीन तो यहां पर लिखेंगे हम दो की पावर तीन और इस सारे की पावर फिर से एक वटे तीन हो जाएंगे अब देखिए यहाँ पर एक वटे तीन पावर है तो यह और यह खत्म हो गई हमें मिला यहाँ से तीन गुणा साथ गुणा माइनस दो और इसको लिखेंगे हम माइनस 42 तो हमारा उप्सन कौन सा है एए उप्सन सही जवाब हो जाएगा अब एक दम से इसको रिवाइज करते हैं देखिए माइनस 108 जो लिखा है माइनस 108 के फेक्टर बने हैं 2 गुणा 2 गुणा 3 गुणा 3 गुणा 3 तो हमने लिख दिया इसको 2 गुणा 2 गुणा 3 तीन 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 और 660 के फेक्टर है 2777 तो यहाँ लिख दिया 2777 इससे पहले देख है इसको अब उसके बाद देखिए हमने इसके ट्रिपलेट या तिकडियं वहां निकालें तो यहां से एक निकालेंगे एक यहां से निकालेंगे तो यह तीन और साथ बाहर आ इसके बाहर तो उसके बाद जो बचेगा उनका इकठा कर लेना है एक दो ये बचा, एक दो ये एक बचा, एक दो यहां बचा तो इनको दो की पावर तीन लिख लिया और ये पावर एज इटिज रही दो की पावर, इसकी पावर माइनस दो की पावर तीन की सारे की पावर एक बटे 3 तो 3 और 3 कतम हो गए हमारे पास बच्चा 3 गुणा 7 21 और माइनस 2 तो 3 गुणा 7 गुणा माइनस 2 माइनस 42 अंसर हमारा option A हमारा अगला question है cube root of 2 whole 43 over 343 घन मूल निकालना है हमने घन मूल इसका 2 सही 43 माटे 343 का तो इसको क्या करेंगे सबसे पहले इसको हम fraction या भिन्नों में change करेंगे तो कैसे करते हैं इसके साथ इसको multiply कर देते हैं 343 into 2 और ये जो है सबसे उपर इसको add कर लेते हैं यहां पर तो 342 ये बन गया 686 प्लस 43 और जब दोनों को जमा कर लेंगे तो ये बनेगा हमारे पास 729 अब 729 का हमने घन मूल निकालना है और घन मूल का मतलब होता है पाबर एक बटे 3 इसके factor बना के और factor कैसे बनेंगे देखिए सबसे पहले 3 से भाग देंगे तो ये देखिए ये आ जाएगा 3 गुण 2 6 एक बचेगा 3 चुके 12 3 ते 9 फिर 3 से भाग तो ये आ जाएगा 21 से फिर 3 से भाग 27 मिलेगा फिर 3 से भाग ये मिलेगा 9 और फिर 3 से भाग 3 अब इसके हम factor लिख लेंगे और क्यूब रूट में यहाँ पर हम 3 लिख देते हैं ये into नहीं होता है इसके अंदर होता है इसको बोलेंगे क्यूब रूट या घन मूल तो देखिए 1, 2, 3, 4, 5, 6 तो हम 6 बार लिखेंगे 3 को फिर हम इसके triplet या तिकडिये बनाएंगे मतलब 3 के बदले मैं एक बार लिखना है इसका मतलब यह हुआ यहां पर भी 3 आ गया तो यह इसका घन मूल आएगा इन तीनों मैंसे एक लिखेंगे तीन बार और इन तीनों मैंसे एक बार लिखेंगे तो यह आएगा 3 गुणा 3, 9 अब देखिए इसके हमने फ्रेक्शन क्या बनाए थी 729 भाग भाग तो जो नीचे है वो बैसे का बैसा ही रहता है और इसका घन मूल मतलब एक बटे तीन तो 729 का हमने निकाल लिया 9 आ गया और 343 का क्या रहता है इसी तरह से 343 को हम भाग दे सकते हैं 3 से 7 से भाग दिया तो 7 गुना 4 अठाइस 6 बचा 7 गुना 9 63 फिर 7 से भाग दिया 7 बचा तो इसको हम लिखेंगे देखिए 1 7 2 7 3 7 तीन के बदले में एक बार तो यह जाएगा 7 और यही हमारा अंसर हो जाएगा 9 बटे 7 तो option B बिलकुल सही जवाब होगा अगला question है the value of 64 power minus 2 by 3 plus 64 power 2 by 3 whole power 1 by 2 is equal to यहां देखिए 8 सही एक वटे 8 या 4 सही एक वटे 16 या 4 की पावर माइनस 1 या 4 की पावर माइनस 2 देखिए ये 4 की पावर माइनस 1 का मतलब है 1 वटे 4 और 4 की पावर माइनस 2 का मतलब है 1 वटे 4 की पावर 2 और जिसको हम एक वेटे 16 में लिख सकते हैं तो अगर हमारे उपसर में एक वेटे 16 आता है तो यह एक ही बात है और अगर एक वेटे 4 आता है तो यही बात है और यहां से देखिए यहां 8 गुना 8 64 प्लस 1 65 प्लस 8 आता है तब भी यही होगा और यहां से 16 गुना 4 64 प्लस 1 65 औ हम इसको solve कर लेते हैं सबसे पहले है 64 और 64 को हमने ऐसे break करना है ताकि हमारे पास उसकी power जो है वो 3 आए जो ये लिखी हुई है इसी तरह से यहां पर 64 को ऐसे break करेंगे कि ये power मिल जाए तो कैसे होगा वो 64 को हम लिख सकते हैं 4 की power 3 तो हमें पता है 4 की power 3 4 गुना 4 गुना 4 गुना 4 गुना 4 16 गुना 4 64 होता है तो हम यहां पर इसकी जगा लिखेंगे चार power 3 और फिर ऐसे ही लिख देंगे जो दिया है whole power minus 2 y 3 फिर यहां से आगे यहां पर भी वैसे ही लिखेंगे भी के चार power 3 उसके बाद सारे के power है दो वटे 3 और सारे की power माइनस दो प्लस यहां चार की power 2 और फिर सारे की power एक वटे 2 प्लस यहां चार ही बचा है, चार की पावर एक का मतलब यहां, इसको हम सोल कर सकते हैं, झार की पावर दो, इसको हम लिख सकते हैं, एक वटे सॉला, चार की पावर दो का मतलब एक वेटे 16 हो गया अब LCM ले लिया तो LCM यह आ गया 16 और 1 प्लस 64 और 64 प्लस 1 65 ओवर 16 अब 65 को 16 से भाग दिया तो हमारे पास 4 मिला 4 हुआ भाग देके 16 गुना 4 64 एक बचा एक यहां लिख देंगे और जो नीचे है वह वैसे का बैसा है तो 4 हूल 1 वाई 16 और यह हमारा ओप्सन भी सही रवाबा जाएगा और फ्रेंड्स आगे बढ़ने से पहले आपके साथ एक पास शेयर करना चाहता हूँ क्योंकि आप या आपका कोई साथी किसी कुम्पीटिशन की तैयारी कर रहा है तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए क्योंकि इसमें मैं जीके से रिलेटेड मिटीरियल मैस के शोर्ट्रिक और रिजिनिंग की सिंपल एक्स्प्लेनेशन के साथ वीडियो डालता रहता हूँ आप जरूर बिजिट करें और अपने साथियों को भी ये चैनल का लिंक शेयर करें ताकि वो भी इसका बेलिफिट ले सकें अब आगे बढ़ते हैं हमारा ये कुश्चिन है विद वट स्मालेस्ट नंबर 77,175 शुद भी मल्टिप्लाइड सो दैट रिजल्टिंग नंबर इज ए पर्फेक्ट क्यूब मतलब क्या हुआ कि हम 77,175 को किस छोटी से छोटे नंबर के साथ या संख्या के साथ गुणा करें कि यह नंबर एक पूल घन बन जाए इस टाइप के question को करने के लिए perfect cube हो या perfect square हो हम क्या करते हैं सीधे factor बनाते हैं और फिर अगर perfect square है तो हमें उसके pair बनाने है अगर perfect cube करना है तो हमें उसके triplet या तिकड़ियें बनानी है पूरी की पूरी अगर पूरी की पूरी नहीं वनती है तो वो ही हमारा अंसर होगा जो पूरी नहीं वनेंगे तो देखें यहां पर क्या होगा सबसे पहले हम नमबर लिख लेते हैं 77,175 अब ये दो से तो भाग नहीं होगा क्योंकि यहां पर लास्ट मैं इवन नमबर नहीं है अब तीन से भाग हो जाएगा तीन से कैसे हमने इसके सभी डिजिट को एड कर लिया और वो तीन से भाग होगे जेखे साथ जमन साथ चोदा एक पंदरा साथ बाईस और पांच 27 और 27 तीन से भाग हो जाता है इसलिए हम तीन से भाग करेंगे तो तीन गुना दो च्छे एक बचा 27 हो गए तीन पंचे पंदरा दो दो बचा तीन सते एकीस फिर तीन गुना दो च्छे और एक बचा तीन पंचे पंदरा अब फिर फिर देखते हैं तीन से भाग होता कि नहीं हम इस सारे digit को add कर लेंगे 52771451921 फिर 3 से भाग हो गया हम 3 से भाग कर लेते हैं हम जब भी किसी बड़े नंबर को 3 से भाग करना चाहें तो हम उसके digit को add कर लेंगे अगर वो digit 3 से भाग हो गए अगर उसका sum 3 से भाग हो गया तो वो सारे का सारा नमबर 3 से भाग हो जाता है तो देखें यहां पर 3 गुणा 8, 24 एक बचा 3, गुणा 5, 15 फिर 2 बचे 3, गुणा 7, 21 फिर 1 बचा 3, गुणा 5, 15 अब इसको देखते हैं यह डिजिट 3 से भाग होते हैं कि नहीं तो 5, 8, 13 7, 20 और 5, 25 यह नहीं होगा अब 3 के बाद बाली है 4 की तो 4 से भी नहीं होगा तो यह 5 से हम लिखेंगे 5 तो 5 से 5, 8 को भाग दिया 3 बचा, फिर 35 होगे 5 गुणा 7, 35 फिर 7 को भाग दिया 5 गुणा 5, बचा 2 5 होगे हूं 25 तो यह आगया हमारा 1715 फिर 5 से भाग हो जाएगा यह तो 5 गुणा 3, 15 2 बचेंगे, 5 गुणा 4, 20 एक बचेंगा, 5 गुणा 3, 15 फिर अब यह 7 से भाग हो जाएगा 5 से भाग नहीं होगा, अब 7 से तो यह आगा, 7 गुणा 4, 28 6 बचेंगा, 7 गुणा 9, 63 फिर 7 से भाग हो जाएगा और यह बचेंगा, हमारे पास 7 अब इन सारे फेक्टर को हम लिख लेते हैं तो यह फेक्टर बनेंगे इसके 3, 3, 5 5, 7 7, 7 अब देखिए, जब हमने यह सारे फेक्टर लिख लिए तो इस मेंसे हमने ट्रिप्लेट निकालने हैं जो ट्रिप्लेट हैं वो बाहर कर देने हैं यह साथ, साथ, साथ तो यह बाहर हो गया जो भी ट्रिप्लेट होंगे, वो बाहर निकाल देंगे जो triplet नहीं होंगे वो बचेंगे तो देखिए यहां पर triplet बनाना है तीन गुणा तीन अगर हम इसको एक तीन से multiply कर दे अब इस तीन को हम एक बार तीन से multiply कर दे तो यह triplet बन जाएगा इसी तरह से जो पांच है वो दो बार है हमें एक बार फिर से अपनी तरफ से multiply करना पड़ेगा तो यह triplet बन जाएगा तो हमने अपनी तरफ से क्या किया है एक तीन और एक पांच तो पांच गुणा तीन पंद्रा और यही हमारा answer आ गया क्योंकि अगर यहां पर तीन और एक और पांच होता तो इसका perfect cube आ जाना था तीन गुणा तीन गुणा तीन तीन आना था यहां से पांच आना था और यहां से तो साथ आया ही है तो इसका perfect यह आ जाना था एक सो पांच perfect cube तो हमारा answer क्या है हमारा answer है 15 तो option B हमारा सही जवाब हो जाएगा और हमारे वीडियो का last question है अंडरूट ओफ पॉइंट जीरो सैवन तू नाइन प्लैस अंडरूट ओफ पॉइंट जीरो जीरो सैवन तूनाइन इस एक्वाल टू देखे इस टाइप के question को करने के लिए हम क्या करते हैं सबसे पहले decimal को भूल जाते हैं इसका मतलब हुआ कि हमें 729, 729 का अंडर रूट पता होना चाहिए, और वो कितना होता है, 729 का रूट होता है 27, अब यहां पर देखना है, तो यहां सबसे पहले हम इसकी जगा भी 27 लेकेंगे, इसकी जगा भी 27 लेकेंगे, 27 प्लस 27, अब हमारा छोटा सा काम बचा है कि decimal हम क कौंटिंग करेंगे, कितने डिजिट के बाद decimal है, 1, 2, 3, 4, 4 डिजिट के बाद, और यहां पर 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 के बाद, तो हमने क्या करना है, जितने डिजिट के बाद decimal है, उसके आदे कर देना है, मतलब 2 से भाग, तो यहां 4 है, इसका मतलब हमें मिलेगा 2, और यहां 6 ह बाद decimal लगाना है इसका मतलब पहला डिजिट साथ है दूसरा दो है यहां पर decimal लगेगा पहले नमबर में यहां पर सब्सक्राइक एड़ करेंगे दूसरा यहां पर रदेगा हम अपने तरफ लगाएंगे जिरो और फिर decimal लगेगा अब right side में जितने मर्जे 0 लगा सकते हैं तो add करेंगे 0.270 और निचा एगा 0.027 इन दोनों को जब add करेंगे तो यह आएगा हमारे पास 0.297 और 0.297 हमारा कौन सा option है? Option C Option C सही जबाब हो जाएगा अब अगर आपकी calculation fast है तो आप इसको ऐसे ही कर सकते हैं बीन calculation की कैसे? यहां से हमें 27 मिलेगा यहां से भी 27 मिलेगा यहां 6 digit है decimal के बाद तो इसका मतलब 3 के बाद decimal लगेगा और यहां पर 4 हैं तो 2 के बाद decimal लगेगा अब यह हो गया 0.27 यह 0.027 इनको ऐड़ करेंगे तो ऐसा भी बोल सकते हैं हम 0.270 यहां पर 0.027 जब इसको ऐड़ करेंगे तो देखें क्या है यह यह है 270 यह है 27 जब दोनों को ऐड़ करेंगे तो दोस्तों 97 हो जाएगा और decimal अपनी जग़ा पर यह सोटकर ट्रीका है हम ऐसे भी एड़ कर सकतें इसको तो फ्रेंड्स यह था आज का वीडियो जिसमें हमने कुछ क्वेश्चन देखे नंबर सिस्टम या बर्ग मूल के उपर या घन मूल के उपर आपको वीडियो ज़रूर अच्छा लगा होगा आप इसको लाइक करें अपने फ्रेंड्स के साथ सेयर करें अगर आप हमारे चैनल में पहली बार विजिट कर रहे हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भोलें थेंक्यू